आज मैं आप सभी के साथ में 30 मिनट में बनने वाली vrat ki thali की recipe शेयर करूंगी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और साथ में इजी भी बहुत है। और इसे व्रत जो रह रहे हैं वो तो खा ही रहे हैं, जो व्रत नहीं रहते ना वो भी खाना पसंद करेंगे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं vrat ki thali. तो हेलो दोस्तों, Kavya kitchen में आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाएंगे vrat ki thali. तो vrat ki thali में हम सबसे पहले बनाएंगे साबूदाना की कैरेमल खीर, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और जो खीर होती है ना वो ठंडी थोड़ा अच्छी लगती है, इसलिए हम सबसे पहले खीर बना कर रखें। तो देखिए हमने एक घंटे के लिए साबूदाना भिगा दिया था, अच्छे से भीग गया। हाथ से हम इसको मैश कर रहे हैं तो अच्छे से मैश हो रहा है। तो हमें साबूदाना अच्छे से भिगा लेना। इधर हमने दूध लिया है, तो ये हमने दूध लिया है 500 ग्राम। दूध को हम अच्छे से पहले बॉयल कर लेंगे। तो एक मुट्ठी हमने साबूदाना लिया था, फूल के देखिए एक कटोरी हो गया था। तो दूध जब अच्छे से गर्म हो गया, जितना भी हमने एक कटोरी साबूदाना है इसमें डाल देंगे। ये जब आप भिगा के साबूदाना बनाते हो ना, एक तो बहुत जल्दी से बन के तैयार हो जाता है, दूसरी बात है कि कभी भी तली में नहीं लगता है और बनाना बहुत ही आसान होता है, बहुत जल्दी से बन जाता है और बिल्कुल भी चिपचिपा सा नहीं बनता है। तो देखिए इसको हम साबूदाना डाल के और स्लो फ्लेम पे हम इसको पका लेंगे। 2 से 3 मिनट लगता है। 2 से 3 मिनट के अंदर ही देखिए साबूदाना जितना भी था पक करके पूरा दूध के ऊपर आ गया है। तो इसकी यही पहचान है कि ये पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। फिर 2 से 3 मिनट के अंदर ही हाई फ्लेम पे अच्छे से पक जाता है। उसके बाद हमने फ्लेम स्लो कर दिया जब तक कि दूध गाढ़ा हो रहा है। इधर हम चीनी लेंगे, तो चीनी हमने एक कटोरी ली, चीनी कम ज़्यादा आप कर सकते हो। और चीनी को हम अच्छे से इसमें मेल्ट करेंगे। तो इसमें हमने घी वगैरह का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया चीनी में, बस स्लो फ्लेम पे ऐसे ही हम चलाते हुए इसको अच्छे से हम मेल्ट करेंगे ताकि इसका जो कलर चेंज हो जाए। और स्लो फ्लेम पे करेंगे ताकि चीनी जलने ना पाए। तो चीनी का कलर केवल हमें अच्छे से इसको आज देखिए कलर इसका अच्छा सा आ गया। तो हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। इधर जो हमने दूध गर्म करके रखा था ना, बना रहे थे साबूदाना, तो उसी साबूदाने में हम इसको अब डाल देंगे। तो देखिए साबूदाना भी गाढ़े होना स्टार्ट हो गया है, दूध इसका काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो इसमें हम जितनी भी हमने चीनी थी ना कैरमल वाली, इसको हम डाल देंगे। इससे जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये खीर। तो आप एक से एक बार ज़रूर ट्राई करिए। इसे कलर तो अच्छा आता ही है, खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। इसको डाल के हम अच्छे से इसमें चला देंगे। अभी आपको लगेगा कि खट्टा हो रहा है चीनी, पर नहीं, जैसे जैसे ये गर्म होगा वैसे वैसे ये अच्छे से इसमें घुलने लगेगी चीनी। तो इसे हमें इस टाइप से देखिए हमने चीनी डाल करके इसको हम 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे, सिर्फ 2 मिनट के। 2 मिनट में देखिए सारी जो चीनी है अच्छे से मिक्स हो गई। इसका कलर देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया। अब हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर, इससे इसका ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो हमारे पास इलायची पाउडर है तो इसको हम डाल दे रहे हैं। आप चाहो तो इलायची, हरी इलायची को कूट करके तो डाल सकते हो। इसकी recipe मैंने अपने चैनल पे शेयर भी की है, इलायची पाउडर हम घर पे कैसे बना सकते हैं, तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और इसके बाद में हम डाल देंगे इसमें ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स आपको जो पसंद हो आप डालिए। हमने इसमें काजू बादाम कट करके डाल दिए हैं। और उसके बाद हम 2 मिनट के लिए इसको और पकाएंगे, यानी कुल मिला के 5 से 6 मिनट के अंदर ये खीर बन के तैयार हो जाती है। और खीर बन गई, इसको हम ढक करके रख दें, क्योंकि जैसे जैसे तो इधर हमने साबूदाने की खीर बना के रख दिया। अब हम बनाएँगे साबूदाने की पूड़ियाँ। तो इसके लिए पहले क्या करेंगे, हम थोड़ा सा साबूदाना जो है हल्का सा रोस्ट करेंगे, यानी कि इतना रोस्ट करें कि हाथ में हम पकड़े तो एकदम गर्म सा बने रहे, मतलब इसकी मॉइस्चर ख़त्म कर देना हमें। तो इतना हमें गर्म कर लेना ताकि इसमें जो नमी हो बिल्कुल नहीं रहे। देखिए जब साबूदाना हमने इसको गर्म कर लिया तो हल्का सा गुनगुना रह गया, तो इसका हम पाउडर तैयार कर लेंगे। और इधर हमने आलू जो लिए हैं उबले आलू, इनको हम छील लेंगे। तो आलू को हम पहले छील करके अलग रख ले रहे हैं और साबूदाना जो हल्का सा ठंडा होगा ना उसके बाद हम उसको पीसेंगे। तुरंत नहीं पीसना वरना उसमें भाप बनना स्टार्ट हो जाएगी, तो इसलिए हमें थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, उसके बाद हमें पीसना है। साबूदाना हमने इसलिए भूना है ताकि वो हल्का सा गर्म, उसके अंदर जो भी थोड़ा बहुत नमी होती ना वो हट जाए, इसलिए हमने साबूदाना को भूना है भूना है। आप चाहो तो इसे धूप में भी डाल सकते हो, धूप में एक घंटे के लिए दिखा दीजिए, उसके बाद आप इसे पीस सकते हो, तब भी अच्छे से पाउडर बन जाता है। आलू जब छिल गए ना तो हम इसको बारीक बारीक कद्दूकस कर लेंगे, क्योंकि आज जब पूड़ियाँ हम बनाएंगे तो कद्दूकस कर लेंगे, इसमें कहीं भी ज़रा से आलू की गुठली वगैरह नहीं होना चाहिए। तो इसलिए हम इस टाइप से देखिए जितना भी आलू है पहले हम कद्दूकस करके अलग रख लेंगे, उसके बाद में हम साबूदाने का पाउडर तैयार करेंगे। तो पाउडर हमें अच्छे से तैयार कर लेना, बहुत बारीक सा पाउडर तैयार करना। तो देखिए जितना भी आलू है हम इस टाइप से पूरा कद्दूकस कर ले रहे हैं। तो हमने एक कटोरी मतलब साबूदाना लिया, तो उसमें हमने करीब ढाई सौ ग्राम के करीब आलू लिए हैं। तो ये क्योंकि हमें इसमें पानी का कम यूज़ करना है तो इसलिए हम आलू का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। तो कम साबूदाना एक कटोरी है तो समझिए कि हमें पाँच सौ ग्राम आलू लेना है, तो इस हिसाब से लेना। कटोरी भी आप डिपेंड करती छोटी है बड़ी है उस हिसाब से आलू ले मतलब आपको लेने हैं। तो देखिए जितने भी आलू हैं हम अच्छे से पहले कद्दूकस कर ले रहे हैं, उसके बाद में हम इसके साबूदाने का जो पाउडर है अच्छे से तैयार करेंगे उसका। तो देखिए साबूदाना के पाउडर हमने तैयार कर लिया और उधर आलू भी हमारे कद्दूकस हो गए। तो देखिए पूरा अच्छे से महीन हो गया। बहुत ज़्यादा अगर आपको लग रहा है थोड़ा बहुत दरदरा है तो कोई बात नहीं है, क्योंकि हम अभी आटा जब इसका लगा करके और इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो साबूदाना का जो थोड़ा बहुत दाने रह जाएंगे तो वो फिर फूल जाएंगे। देखिए मगर हमने एकदम महीन सा कर लिया, बिल्कुल भी दरदरा नहीं है। अगर मान लीजिए आपका नहीं पिस रहा है तो कोई बात नहीं। देखिए हमने साबूदाना जो था आलू पाउडर उसका आलू में हमने डाल दिया और इसमें हमने काली मिर्च का पाउडर और साथ में हमने डाला है सेंधा नमक और डाल करके अब हम इसको अच्छे से गूँथ लेंगे हाथ से। बस हमें अभी अभी नहीं, इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है, अभी हम इसे ऐसे ही गूँथेंगे जब तक कि आलू में अच्छे से मिक्स हो रहा है। उसके बाद में हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका सॉफ्ट सा हम डो लगाएंगे। तो पहले हम देखिए जो आलू है आलू में हम अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि आलू की हमने क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। या एक कटोरी हमने पहले बताया कि एक कटोरी साबूदाना है तो तो देखिए आटा जो अच्छे से इस जितना आलू था उसमें अच्छे से गूँथ गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको अच्छा सा गूँथ लेंगे पहले। उसके बाद पानी डाल करके हम इसे अच्छे से मसलेंगे, यानी कि जैसे हम गेहूं की रोटी का आटा बनाते हैं ना, सेम वैसे ही हमें इसका सॉफ्ट सा चिकना सा आटा कर लेना है। तो इसमें आधा कप के करीब पानी लग गया था, आधा कप पानी डाल करके इसको हमने थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला था, नहीं आधा कप पानी डाल के इसको हमने अच्छे से मसल दिया था, क्योंकि अभी आपको लग रहा है पर नहीं, ये जैसे जैसे फूलेगा ना वैसे वैसे आटा टाइट हो जाएगा। तो इसमें पानी डाल करके अच्छे से मसल लेना, यानी एकदम चिकना कर देना। और इसमें घी वगैरह में कुछ भी नहीं लगाना है, सिर्फ पानी से देखिए हम इसको गूँथ लेंगे। तो हमने आलू डाला था तो आलू भी थोड़ा बहुत मॉइस्चर छोड़ता है, इसलिए हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हम सॉफ्ट सा डो लगाएंगे। तो देखिए डो इसका बहुत सॉफ्ट लग गया। हम उंगली देखिए अंदर डालें, पूरी पूरी उंगली अंदर तक जा रही थी, इसका मतलब यही यही पहचान है कि आटा अच्छे से सॉफ्ट हो गया। अब इसको हम ढक करके रख देंगे कम से कम दस मिनट के लिए, जब तक आटा रेस्ट कर रहा है। इधर हम सब्जी तैयार करेंगे। तो हमने आलू लौकी टमाटर की आज हम सब्जी बनाएंगे। तो इसमें हमने एक लौकी ली छोटी, चार टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया, तीन से चार हरी मिर्च ली है और हमने दो आलू जो हमने पहले से छील के कट कर लिया है और लौकी को हम छील करके और कट कर लेंगे। इसके जो अगर बीज हैं लौकी के तो उसको निकाल दीजिए, वैसे छोटी लौकी है तो इसमें बीज कम होते हैं, तो इसको हम अच्छे से पहले छील के कट कर लेंगे। इधर जो है ना टम जो व्रत वाली सब्जी होती है इसमें कोई मसाले वगैरह नहीं पड़ते हैं, तो सिर्फ हम इसमें ग्रेवी के लिए हमने टमाटर, अदरक और मिर्ची का यूज़ किया है। तो देखिए अच्छे से हमने पहले लौकी छील के इसको हम कट कर लेंगे। इसके बहुत ज़्यादा छोटे पीस नहीं कट करेंगे ना, बहुत मीडियम साइज़ के हम इसके पीस कट करें, क्योंकि ये जो सब्जी है ना हम कुकर में बनाएं, कुकर में बहुत जल्दी ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है, तो इसलिए हम कुकर में बना रहे हैं सब्जी। तो देखिए लौकी और हमने जो आलू पहले से कट किए थे तो दोनों को हम पहले अच्छे से धुल करके और रख देंगे, ताकि इस इसमें जो पानी वगैरह है बिल्कुल भी ना रह जाए। तो लौकी आलू धुल के हम रख दे रहे हैं। इधर तो इधर हमने चार टमाटर लिए हैं, तो इन सबको पहले से हमने धुल करके रख लिया था। तो उसके टमाटर, अदरक और मिर्ची को हम रफली चॉप कर लेंगे। उसके बाद हम इसको मिक्सचर जार में डाल करके इसका पेस्ट तैयार करेंगे। आप चाहो तो इसे चॉपर में भी चॉप कर सकते हो, पर हम इसका मिक्सचर जार में पेस्ट तैयार कर लेंगे, वो थोड़ा जल्दी हो जाएगा, इसलिए हमने इसमें पेस्ट तैयार किया। और इसकी ग्रेवी हमें तैयार करनी है। तो देखिए इसका पेस्ट तैयार हो गया था। और इधर हमने दी कुकर लिया, कुकर जब अच्छे से गर्म हो गया तो इसमें हम एक चम्मच देसी घी डाल दे रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो भी व्रत का खाना होता है ना वो देसी घी में ही बनता है। तो घी अच्छे से जब गर्म हो गया तो इसमें हम डाल देंगे जीरा। तो हम जीरा डाल करके, और जीरा जब अच्छे से चटक गया तो जो हमने टमाटर, मिर्ची, अदरक का पेस्ट है उसको डाल देंगे। और डाल करके हम इसको अच्छे से पकाएंगे, क्योंकि ये पेस्ट जो है ना अच्छे से पक जाना चाहिए, तभी अच्छे सब्ज़ी अच्छी बनेगी। तो इसमें हमने देखिए जो पेस्ट है ये डाल दिया और साथ में हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक और काली मिर्च का पाउडर। तो हम दोनों को साथ में मिक्स करके हम रखते हैं, तो उसको हमने डाल दिया। तो स्वाद के अनुसार नमक डालिए और उसके बाद अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम इसको ढक करके अच्छे से टमाटर का जो पेस्ट है उसको हम पका लेंगे, ताकि जो घी है अच्छे से छोड़ दे और टमाटर अच्छे से पक जाए, इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो देखिए जो टमाटर का पेस्ट हमने डाला था अच्छे से पक गया, काफ़ी घी देखिए ऊपर आ गया, इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। इसमें हमने बिल्कुल भी लाल मिर्च वगैरह नहीं डाली है और काफ़ी अच्छे से जो टमाटर का पेस्ट पक गया ना। अब हमने इसमें जो आलू और लौकी हमने कट करके रखी थी ना, आलू लौकी को डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये जो आलू लौकी ना, इसको हम कम से कम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि कोई भी सब्ज़ी हो, आप व्रत की बना रहे हो या ऐसे बना रहे हो, जितना ज़्यादा आप सब्ज़ी भूनते हो ना, उतनी ही ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। तो इसको हम पहले अच्छे से चला करके मिक्स कर देंगे और उसको दो से तीन मिनट के लिए हम अच्छे से भूनेंगे। और इसमें ना हम मसाला डालेंगे तो जो मसाला है वो हम व्रत का मसाला बना के रखते हैं तो वो हम मसाला डालेंगे। तो ये व्रत का मसाला जो होता है ना, ये मसाला आप बना करके एक बार रख लीजिए, पूरे नौ दिन तक ये मसाले को आप किसी में रायता बना रहे हो या आलू बना रहे हो, भून रहे हो, उसमें भी मसाला आप डाल सकते हो। तो ये व्रत वाला मसाला हम हर नवरात्र में हम बना के रखते हैं, जो एक हफ़्ते तक अच्छे से चल जाता है। तो देखिए जब हमने सब्ज़ी अच्छे से भून गई ना, तो इसमें हम एक चम्मच के करीब ये मसाला डालेंगे। ये मसाला से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पर शेयर की है। देखिए अच्छे से सब्ज़ी भून गई ना, अब हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। तो पानी हम थोड़ा कम रखें क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बनानी है, इसलिए हमने एक गिलास के करीब छोटा गिलास पानी डाला। अगर आप चाहो तो पानी थोड़ा ज़्यादा कर सकते हो, अगर ग्रेवी वाली आपको ज़्यादा बनानी तो। और इसको हम दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। दो सीटी में बहुत अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। देखिए दो सीटी आई, सब्ज़ी अच्छे से बन गई। तो हम आपको निकाल के दिखा रहे हैं, काफ़ी अच्छे सब्ज़ी देखिए गल गई, लौकी आलू गल गए और कलर बहुत ही अच्छा आया। अब हम इसको अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे, उसके बाद में हम इसमें डालेंगे हरी धनिया, क्योंकि अभी आपको लग रहा है थोड़ा ग्रेवी है, पर जैसे ठंडी होगी ना तो ये ग्रेवी थोड़ी सी और थिक हो जाएगी, तो इसलिए हमने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला इसके अंदर। और इसमें हम हरी धनिया डाल करके और इसको हम रख देंगे। और इधर अब हम पूड़ी की तैयारी करेंगे। तो देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर दिया धनिया और इधर हमने जो पूड़ी है ना उसको अब हम बना तो साबूदाना पूड़ी के लिए देखिए हमने घी गर्म करने के लिए पहले चढ़ा दिया। और हम पूड़ी आपको दो तरीके से बना के दिखाएंगे, जो भी आपको आसान लगे आप बना सकते हो। देखिए आटा जो है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया, इसके हम छोटी छोटी सी लोई तैयार करेंगे। और हमने पॉलीथीन लिया, जो आटा वगैरह लाते हैं ना, सिंघाड़े का आटा वगैरह, उस टाइप की जो पॉलीथीन होती है, तो आटा जब हम निकाल के रखते हैं तो उसकी पॉलीथीन रख लेते हैं, क्योंकि पूड़ी बनाने में काफ़ी आसान हो जाता है। तो हमने तो पॉलीथीन में घी लगा दिया था और उसको अच्छे से हम एक लोई हमने तैयार की ना, उसके बाद हम एक प्लेट लेंगे और प्लेट से इसको हम अच्छे से दबा देंगे, तो इससे काफ़ी बड़ी सी पूड़ी बन जाती है, बिल्कुल भी चिपकती या टूटती नहीं है। तो आप उसको बना सकते हो। तो हम ढूंढ रहे थे प्लेट हमने किधर रख दी और प्लेट हम सामने ही रखे थे देखिए। तो इस टाइप से देखिए हम इसमें प्लेट से इसको दबा देंगे। तो प्लेट थोड़ी हमने बड़ी सी ली है और इसको हम बस दबा देंगे, काफ़ी बड़ी सी पूड़ी बन के तैयार होती है। तो छोटी बड़ी जैसे भी आपको इसकी पूड़ी बनानी है आप बना सकते हो, पर आप इसकी पूड़ी ना बना के आप पराठा बनाएं, क्योंकि इसकी जो पूड़ी ना घी बहुत ज़्यादा सोखती है, तो ज़्यादा घी मतलब इसके अंदर होता है। अब आप इसको खाते हो ना तो लगता है कि इसके अंदर काफ़ी घी है, तो आप इसके पराठे बना सकते हो। पर हमने पूड़ी खैर तैयार की थी और उसको देखिए थोड़ा गोल करने के लिए हमने कटोरी ली है और उसको गोल चमका दें ताकि एकदम गोल सी पूड़ियाँ बने। तो छोटी पूड़ी हमने, क्योंकि कटोरी छोटी है तो इसलिए पूड़ी छोटी बनी है।
आप थोड़ा बड़ा सा कटोरा है कुछ भी लीजिए, जो बड़े साइज़ का तो थोड़ी बड़ी भी पूड़ी बन सकती है कि एकदम गोल गोल सी पूड़ी बन गई है। अब हम इसको फ्राई करेंगे और हम दूसरा तरीका भी आपको दिखा रहे हैं। और ये पूड़ियाँ ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं और बहुत फुली फुली सी बनती हैं, पर हाँ बस घी थोड़ा ज़्यादा ये मतलब इस ऑब्जॉर्ब करता है, इसलिए है कि आप पराठे आप इसके बना सकते हो। पराठे भी बहुत अच्छे बनते हैं। तो देखिए इस टाइप से हम पूड़ी बना करके इसके ऊपर हम घी डाल रहे हैं ताकि जो पूड़ी है एकदम अच्छे से गुब्बारे की तरह फूल जाए। तो जो जो पूड़ी है थोड़ा टाइम लगता है फूलने में, और ऊपर हम घी हमने देखिए डाला है और इसको इस टाइप से हम ऊपर ऊपर डाल रहे हैं। देखिए पूरी पूरी पूड़ी जो है अच्छे से फूल करके तैयार हो जाएगी। तो इसको हम स्लो फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे यानी कि अच्छे से पका लेंगे। बहुत ज़्यादा हमने गरम भी नहीं किया है कि घी बहुत ज़्यादा गर्म है, बस हल्का सा घी गरम करके उसमें हमने देखिए डाल के पका लिया जब तक पूरी पक रही ना। दूसरा हम तरीका बनाते हैं कि आप प्लेटफॉर्म पे हल्का सा घी लगा दीजिए, उसके बाद आप इसे बिल्कुल रोटी पराठा जैसे बेलते हो ना आप बेल सकते हो, बिल्कुल भी नहीं चिपकता है और कोई दिक्कत नहीं होती। तो आप चाहो तो इस टाइप से भी बना सकते हो, पर यह है कि हल्का बहुत आप बेलन पे और नीचे घी लगा दीजिए टॉप पे, उसके बाद में आप इसे बेल सकते हो। देखिए हम आपको दिखा रहे हैं सामने कि बिल्कुल भी नहीं वो है हो रहा है और देखिए अच्छे से बन गए। तो आप चाहो तो ऐसे ही बना सकते हो पराठा पूड़ी, या इसको थोड़ा सा आप कट करके गोल शेप दे दीजिए। देखिए पूड़ी जो है अच्छे से पक गई है, कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया, तो इसको निकाल लेंगे और बाकी जो दूसरी पूड़ी है वो भी हम बना देंगे। तो ये पूड़ी हमने जो बेल करके बनाई वो उस टाइप से बनाई। तो आप चाहो तो जैसे बेल के आप बना सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि नहीं बेलने में चिपक रहा है ऐसा कुछ है तो आप पॉलीथीन में रख के बना लीजिए, वो सबसे बेस्ट है। उस तरह से आप कोई भी पूड़ी बना सकते हो। वो पूड़ी जैसे हमने एक सिंघाड़े के आटे की पूड़ी की रेसिपी शेयर की थी आपके साथ में, तो वो भी हमने इसी टाइप से बताया था कि आप इसमें रख कर के बहुत हाथ से ही बनाते हैं, तो हम तो हाथ से ही खा बनाते हैं, मगर अगर आप नहीं बना पाते हो तो पॉलीथीन में आप घी लगा के उसके ऊपर रख के आप प्लेट से दबा दीजिए, पूरी अच्छी बन जाती है। कोई भी ना कहीं टूटती फूटती नहीं। देखिए पूरी जित पूड़ियाँ काफ़ी अच्छी सी कलर भी आ गया, काफ़ी अच्छी पूड़ियाँ तैयार हो गई। तो अब हम अपनी थाली सर्व करेंगे। तो इधर देखिए हमने लौकी की सब्ज़ी बनाई है। तो लौकी की सब्ज़ी देखिए हमने ग्रेवी नहीं रखी है तो इसलिए इसका कलर मगर बहुत सुंदर आया इसका। और इधर हमने जो साबूदाना की खीर है देखिए ठंडे होने के बाद काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो गई, बहुत ही ज़्यादा। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी थी, तो एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बन के तैयार हुई थी। तो देखिए हमने इधर थाली में रखा है आलू आलू लौकी की सब्ज़ी रखी है, साबूदाने की कैरमल खीर है, हमने रायता रखा है, आलू का रायता। तो इसकी रेसिपी हम वीडियो हमसे शायद डिलीट हो गई है, तो इसलिए हमने इसकी रेसिपी हम आपको बाद में शेयर करेंगे। इधर हमने हरी चटनी रखी है, साथ में एक हमने ड्राई फ्रूट्स लड्डू रखा। तो जो व्रत वाला लड्डू है ना, ड्राई फ्रूट्स लड्डू, इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पर शेयर की, तो उन सभी का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। पूड़ियाँ देखिए काफ़ी खस्ता बनी हुई हैं, फूली फूली से बनी है। तो ये था हमारा vrat ki thali, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप हमें फेसबुक, Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।